सो टॉपिक है oajh. oajh में कुछ हम हेडिंग्स को कवर अप करेंगे, जैसे कि oajh क्या होता है, oajh के स्थान क्या है, oajh के रंग वर्ण क्या है, उनके गुण क्या है, oajh के क्षय लक्षण, वृद्धि लक्षण, oajh क्षय की चिकित्सा, oajh के प्रकार क्या हैं और उन प्रकार की क्वांटिटी और उनकी लोकेशंस क्या हैं, oajh और बल में डिफरेंसेस क्या हैं, इनका थोड़ा कंपैरिजन होगा, oajh और धातु में डिफरेंसेस क्या है, oajh और मल में डिफरेंसेस क्या है। तो basically oajh more than five marks से नहीं, ज़्यादा का नहीं आता है। मेरे खुद के दो एग्जाम्स में ही आ चुका है, दोनों में पाँच नंबर का ही आया है, एक तो फिजियोलॉजी के में एंड दूसरा अष्टांग के में। तो पाँच नंबर के में ही हम सारे टॉपिक्स को कवर अप करेंगे, ठीक है। तो पहले हम oajh क्या होता है उसको देख लेते हैं। ओजस्तु तेजो धातुनाम शुक्रांतानाम परम स्मृतम, मतलब oajh सभी धातुओं, मानव शरीर में सात धातुएं होती हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र। इन सातों धातुओं का जो तेज होता है उसे हम oajh कहते हैं, ठीक है। अब इसका स्थान, oajh का स्थान हृदय बताया गया है। एक oajh दो प्रकार के होते हैं जो कि हम आगे चल के देखेंगे। उनमें से एक प्रकार हृदय पर स्थित होता है और दूसरा पूरे शरीर में व्याप्त होता है, ठीक है। अब oajh के गुण जो कि स्निग्ध होता है और सोम गुण का होता है, मतलब ये थोड़ा स्निग्ध चिप चिप चिपचिपा होता है, अंचुअसनेस होता है, और सोम मतलब शीत गुण का होता है। अब इसके आगे के टॉपिक है, oajh का रंग लाल और पीले रंग का होता है, ठीक है। आचार्य सुश्रुत ने कहा है कि मनुष्य शरीर में प्राण तभी स्थित होंगे जब उसके शरीर में oajh होगा, मतलब oajh के नाश होने पर मनुष्य की मृत्यु होती है। oajh है तभी मनुष्य जीवित है, अन्यथा वह मृत्यु हो जाएगी उसकी। अब oajh क्षय के कारण क्रोध करना, भूखा रहना, चिंतन करना, शोक करना, परिश्रम करना अत्यधिक, ये सारे कारण हैं oajh क्षय के। मतलब इन सब कारणों को अगर हम अपने शरीर में लाते हैं, अत्यधिक करते हैं, ज़्यादा क्रोध करेंगे, भूखा रहेंगे, चिंतन करेंगे, शोक करेंगे, परिश्रम करेंगे अत्यधिक, तो oajh क्षय होगा हमारे शरीर में। oajh क्षय के लक्षण, अगर यदि किसी मनुष्य के शरीर में oajh क्षय होता है तो वह डरना डरेगा, उसमें दुर्बलता आएगी, थोड़ा कमज़ोर हो जाएगा, अधिक चिंता करना स्टार्ट कर देगा, उसकी इंद्रियां दुखित होंगी, मतलब उसकी इंद्रियां विषयों को सही से ग्रहण नहीं करेंगी, दुखित सी रहेंगी वो, क्रांति रहित रहेगा वो, मन दुखी होगा उसका, शरीर रूक्ष हो जाएगा, ठीक है, थोड़ा रफनेस आ जाएगा उसका शरीर में, कृशता हो जाएगा, पतला हो जाएगा, दुबला पतला कमज़ोर हो जाएगा, ठीक है। अब oajh क्षय की चिकित्सा। oajh क्षय होने के बाद मनुष्य उस क्षय को कैसे ठीक करे, उसके लिए उसे पर्याप्त मात्रा में दूध, घी, मांस रस, बलवर्धक आदि द्रव्य को निरंतर सेवन करना होगा, तभी उसका oajh जाके साम्य अवस्था में आएगा। oajh वृद्धि के लक्षण। देह मन प्रसन्न होता है। यदि अगर किसी मनुष्य का oajh वृद्ध हो रहा है, क्षय अवस्था में नहीं है, तो उसका देह और मन प्रसन्न होगा, शरीर पुष्ट होगा और वो बलवान होगा। अब है oajh के प्रकार। oajh दो प्रकार का होता है, पर oajh और अपर oajh। अब पर oajh की क्वांटिटी कितनी होती है? पर oajh हृदय में स्थित होता है और ये आठ बिंदु होता है, और अपर oajh ये अर्ध अंजलि होता है और ये संपूर्ण शरीर में व्याप्त होता है। मतलब जो पर oajh है वो एट बिंदु प्रेजेंट है हमारे हृदय में, और अपर oajh है वो अर्ध अंजलि हमारे संपूर्ण शरीर में व्याप्त होता है। अब इसे याद करने की ट्रिक देखिए, पर और अपर। पर छोटा वर्ड है तो एट बिंदु, छोटी क्वांटिटी है, ठीक है। वहीं पे जो अपर है वो पर से बड़ा है, ये थोड़ा बड़, बड़ा वर्ड है तो अर्ध अंजलि है, ठीक है। अब आते हैं oajh का पोषण, मतलब oajh का पोषण कैसे होता है। आहार का जब सम्यक पाचन होता है तो उसका जो प्रसाद भाग होता है उसे रस कहते हैं। मतलब हमने आहार ग्रहण किया, उसका जठराग्नि के द्वारा पाचन हुआ, ठीक है। फिर जो उसका प्रसाद, दो भाग बनते हैं, किट भाग और प्रसाद भाग। तो जो प्रसाद भाग होता है उसे हम रस कहते हैं और किट भाग से हमारे मलमूत्र आदि बन जाते हैं, ठीक है। तो इस रस से लेके शुक्र धातु तक का जो तेज होता है उससे oajh की पुष्टि होती है। तो मतलब हम जितना अच्छा आहार लेंगे और जितना अच्छा उस आहार का पाचन होगा और उसका प्रसाद भाग बनेगा, उतना ही अच्छा हमारा oajh होगा। अब हम देखेंगे oajh का संचय, मतलब oajh, oajh संचय कैसे होता है, ठीक है। भ्रमरे फल पुष्प पुष्पेभ्यो यथा संभ्रियते मधु तदैव oajh सब कर्माभ्यो गुणो संभ्रियते नृणाम। मतलब जिस प्रकार से भ्रमरे फल एवं पुष्पों से रसों को एकत्र करते हैं, उसी प्रकार मनुष्य के शरीर में रहने वाले गुण अपने कर्मों द्वारा oajh को एकत्र करता है, अर्थात जब आहार रस का धातु पाक होता है जठराग्नि द्वारा, तो प्रत्येक धातु उत्पत्ति के समय जो उस धातु के सार रूप में oajh की उत्पत्ति होती है, वैसे ही हमारे शरीर में oajh की उत्पत्ति होती है। जैसे कि भमरे फूल फूल और पुष्पों को से मधु को एकत्र करके एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं। अब मनुष्य में गर्भ की उत्पत्ति के समय जो सर्वप्रथम oajh होता है, उस मतलब सर्वप्रथम oajh की उत्पत्ति होती है मनुष्य गर्भ में। oajh आएगा तभी उसमें प्राण आएंगे। जन्म के बाद यह oajh हृदय में स्थित हो जाता है, ठीक है, उसके बाद ये पूरे शरीर में व्याप्त हो जाता है। अब हम oajh और बल में, oajh को हम धातु नहीं कह सकते क्योंकि oajh हमारे शरीर को धारण करता है, परंतु जो धातु होती है वो हमारे शरीर को धारण भी करती है और पोषण भी करती है, इसीलिए हम oajh को धातु नहीं कह सकते। oajh को हम मल भी नहीं कह सकते क्योंकि मनुष्य के शरीर में oajh है तभी प्राण है, तभी वह जीवित है, ठीक है। और मल का कर्म होता है त्याग करना, ठीक है। मल होते हैं हमारे मूत्र, पुरुष और श्वेत, इनको त्याग किया जाता है शरीर में से, लेकिन हम oajh को त्याग नहीं कर सकते क्योंकि oajh त्याग होने पर मनुष्य की मृत्यु हो जाएगी। अब oajh और बल में है तो oajh को हम बल भी नहीं कह सकते क्योंकि oajh का कलर होता है, रंग होता है इसका लाल पीला, ठीक है, इसकी क्वांटिटी होती है, लेकिन बल का नहीं होता। oajh को हम नरिशमेंट के थ्रू, ठीक है, पोषण आहार के थ्रू बढ़ा सकते हैं, लेकिन बल को हम सिर्फ व्यायाम से, एक्सरसाइज से, परिश्रम करके, इन सब चीज़ों से बढ़ा सकते हैं। तो oajh को ना ही हम धातु कह सकते, ना ही मल कह सकते और ना ही बल कह सकते। oajh सिर्फ oajh ही है।